आफ्टर लॉन्ग टाइम हमें alphadroid का एक लेटेस्ट अपडेट देखने को मिला है जो कि 3.2 का है। और इसके अपडेट के अंदर इतने ज़्यादा इंटरेस्टिंग से चेंज किए गए हैं जिसे देख के आप कहोगे यार वाह क्या चेंज आया है। और alphadroid एवरी टाइम और काफ़ी लंबे टाइम से ही थोड़ा हैवियर साइड रहता है, क्योंकि किसी भी डिवाइस के लिए आ जाए तो लैग वगैरह थोड़ा बहुत तो देखने को मिलता ही मिलता है। बट क्या इस अपडेट में वो चीज़ें हमें नोटिस होती है या फिर स्मूथनेस पे काम किया गया रियली में, और क्या कुछ यहाँ पे बदलाव देखने को मिलता है कस्टमाइजेशन के अंदर, वो चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा, जिससे आप डिसाइड कर पाओगे कि जब भी आपके डिवाइस के लिए अपडेट अवेलेबल होगा तब आपको डालना चाहिए या नहीं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं, अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो Subscribe. फर्स्ट ऑफ ऑल इसके अगर लॉन्चर की हम बात करते हैं तो alphadroid के साथ जो आपको लॉन्चर देखने को मिलता है जीएक्स वाले वर्जन के अंदर, जो कि आप देख सकते हो, जिसमें आपको एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन मिल जाते हैं बहुत सारे, जो कि सर्च बार से रिलेटेड है, म्यूजिक प्लेयर से रिलेटेड है और बाकी अदर ऑप्शंस भी आपको यहाँ पे इंक्लूड मिलते हैं, जिससे आप एक अच्छा खासा कस्टमाइजेशन यहाँ पे जो ऐड कर सकते हो हमारे है जो होम स्क्रीन वगैरह के ऊपर, जो कि आपको पसंद आने वाला है। और जी एस बिल्ड के अंदर आपको यहाँ पे गूगल का डायलर ही देखने को मिलेगा, बट डोंट वरी, यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपको बी सी आर देखने को मिल जाएगा। गूगल डायलर के होने के बावजूद भी आप कॉल रिकॉर्ड कर पाओगे, जो कि एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट इसके लिए बन जाता है। रही बात कैमरा, तो ये भाई डिपेंड करता है आपके डिवाइस के मेंटेनर के ऊपर कि वो, कि वो कौन सा कैमरा आपके डिवाइस के अंदर डालते हैं। बट ऐसे बाय डिफॉल्ट आजकल से सिस्टम डिफॉल्ट कैमरा ही आने लग गया है, तो इससे रिलेटेड आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। आउटपुट से रिलेटेड आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पे बाय डिफॉल्ट यहाँ पे डॉल्बी दिया जा रहा है सभी के अंदर, तो यहाँ पे जो आपका म्यूजिक क्वालिटी है वो अच्छा खासा रहने वाला है। सेटिंग के अंदर का ये यूआई देखने को मिलता है, बट आप इसे तीन भाग में चेंज कर सकते हो, यानी थ्री सिस्टम यूआई प्रोवाइड करे गए हैं। जैसे कि ये आपको फर्स्ट यूआई देखने को मिलता है, जो कि स्टिल मैं अभी यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। सेकंड यूआई की बात करें तो ये कुछ सिंपल सा हो जाता है, जो कि alphadroid का है, जो कि ये भी देखने में काफ़ी सही लगता है। अनदर यहाँ पे एक और यूआई देखने को मिलता है, जो कि कुछ इस तरीके से कैटेगरी में है जो चेंज कर देता है, लेकिन ये भी थोड़ा सिंपल साइड जाता है। तो इन तीनों यूआई में से जो भी आपको यहाँ पे पसंद आता है वो यूआई आप रख सकते हो अपने सेटिंग का और उसे ईजिली है जो यूज कर सकते हो, जो कि आपके अपने चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है। वहीं पे अगर बेसिक सेटिंग्स वगैरह की बात करें तो फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपके वर्किंग रहते हैं, प्राइवेट स्पेस वगैरह देखने को मिल जाता है। यहाँ पे क्लिप बोर्ड को ऑटो क्लियर का भी सेटिंग यहाँ पे दिया गया है, जो कि बहुत सारे लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाला है और बहुत सारे के लिए कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। बाकी डिवाइस आपको यहाँ पे इनक्रिप्टेड देखने को मिलेगा और मैं रिकमेंडेड करूँगा कि हमेशा आप जी एफ वाला ही वर्जन यूज करना, अदरवाइज अगर वनीला ट्राई करते हो तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है सिस्टम के अंदर इसका अपडेटर सेशन, सिस्टम डायग्नोसिस दिया गया है। गेम बार भी यहाँ पे लेटेस्ट वाला यूज किया गया है, जिसकी वजह से आपको कई सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पे गेमिंग के टाइम में आपको हेल्प प्रोवाइड करने वाला है। बाकी जेस्चर्स की बात करें तो यहाँ पे नॉर्मल से सारे बेसिक सेटिंग आपको देखने को मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पे नेव बार के अंदर आपको देखने को मिलता है सर्कल टू सर्च, जो कि आप यूज कर सकते हो। और यहाँ पे आपको टास्क बार वगैरह भी देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। और बॉटम कॉर्नर स्वाइप अप पे क्या रखना चाहते हो, ये एक नया सेटिंग आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें कई सारे शॉर्टकट रखे गए हैं। बाकी यहाँ पे लॉन्ग स्वाइप एज के ऊपर भी आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
अनदर यहाँ पे आपको मिलता है ऐप्स, जिसके अंदर आपको देखने को मिलेगा ऐप लॉकर, यानी ये आप यूज कर सकते हो, काम करता है। क्लोन ऐप का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे मैंने कुछ एप्लीकेशन को क्लोन भी कर रखा है और ये काम करता है। बाकी यहाँ पे बेसिक से कॉमन से ऑप्शन आपको मिलते हैं। वॉलपेपर स्टाइल की बात करें तो यहाँ पे alphadroid के कई सारे वॉलपेपर दिए गए हैं, तो आप इनका यूज कर सकते हो या फिर आप अपना डिफरेंट भी यूज कर सकते हो, जैसे कि मैं यूज कर रहा हूँ। बाकी यहाँ पे बेसिक से आपको सेटिंग्स वगैरह देखने को मिलेंगे, लॉक स्क्रीन से रिलेटेड भी आपको कई सारे ऑप्शन है जो मिल जाते हैं। अगर बात करें हमारे डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले के अंदर आपको टाइम आउट वगैरह देखने को मिल जाता है, जहाँ पे स्क्रीन अटेंशन है। और डार्क मोड की बात करें तो यहाँ पे प्योर ब्लैक का जो फीचर्स बहुत सारे लोग डिमांड करते हैं वो यहाँ पे आपको मिसिंग मिलता है। साथ साथ लाइव डिस्प्ले कलर के ऑप्शन है, रोटेशन का है, रिफ्रेश रेट वगैरह आप सेट कर सकते हो 120, 60 और 90 के बीच में। Tap to wake up, high touch polling rate, per app refresh rate का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आप है जो अपना सेचुरेशन वगैरह चेंज कर सकते हो और एच बी एम भी यहाँ पे दिया गया है जो कि आपके काम आने वाला है। यहीं पे अगर बात करें मोड्स वगैरह की तो आजकल कॉमन हो चुका है सभी के अंदर, जो कि सही है। बाकी यहाँ पे सेटिंग के अंदर आपको अलग अलग कैटेगरी देखने को मिल जाती है, जो कि मुझे रियली में काफ़ी कूल लगता है। जैसे कि आप देखो यहाँ पे डॉट डॉट बने हुए हैं, जो कि काफ़ी सही तरीके से यहाँ पे काम करता है। और नोटिफिकेशन कूल डाउन का फीचर्स आजकल सभी में आ चुका है, जो कि काफ़ी यूजफुल और हैंडी फीचर्स भी है आज के टाइम पे। बैटरी की बात करें तो यहाँ पे स्लीप मोड आपको देखने को मिलेगा और चार्जिंग कंट्रोल आपको हर एक डिवाइस के अंदर देखने को मिलेगा। यहाँ पर रही पर ऐप प्रोफाइल, तो ये में भी किसी किसी एप्लीकेशन के अंदर मिसिंग मिल सकता है, ऐसे मोस्टली ये सभी में आता है। तो यहाँ पे आप देख लेना कि आपके डिवाइस में ये है कि नहीं, जिसकी हेल्प से आप परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हो सिंगल सिंगल एप्लीकेशन का। और रही बात यहाँ पे पावर टूल, जिसकी हेल्प से आप यहाँ पे अपने पूरे ओएस के परफॉर्मेंस को कस्टमाइज कर सकते हो। अगर आपको गेमिंग करना है गेमिंग पे डाल दो, नॉर्मल परफॉर्मेंस चाहिए उस पर डाल दो, बैटरी सेविंग चाहिए तो उस पर भी आप सेट कर सकते हो। और आपको एक्स्ट्रा नॉलेज है तो यहाँ पे इन सभी को ऑन करते हुए अपनी फ्रीक्वेंसी को अपने हिसाब से मॉडिफाइड कर सकते हो और एक बेहतरीन आउटपुट निकाल सकते हो। अगर आपको नॉलेज है तो, अदरवाइज पावर टूल के साथ छेड़छाड़ ना करें तो बेटर रहेगा। तो ये काफ़ी बेहतरीन फीचर्स यहाँ पे मिलता है। वहीं पे बात करें इसके एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन की, तो ये जो ई है ना, इसके बारे में बहुत सारे लोग अपने अपने ओपिनियन है। कुछ लोगों का कहना है कि भाई ये बच्चों वाली खेल कर दिया है, ऐसा लग रहा है कि भाई बच्चे के लिए ओएस बनाया गया है, और कुछ लोगों के लिए भाई एक नया रिफ्रेशिंग सा यूआई है। तो आप बताना किन में से आते हो। भाई मुझे तो पर्सनली अच्छा लगा है, हाँ थोड़ा सा बच्चा जैसा दिखाई दे रहा है, बट हाँ रियली में custom ROM के अंदर एक नया लुक आना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि सभी के यूजर इंटरफेस काफ़ी तक सिमिलर रहते हैं। तो वैसे में यहाँ पे बहुत अच्छा काम किया गया है मेरे हिसाब से तो। लेकिन आपका क्या है ओपिनियन आप बताना जरूर। और यहाँ पे एक रीसेट का सेटिंग भी आपको मिलता है। यूआई की बात करें तो ये नॉर्मल सा मोड सेटिंग आपको देखने को मिल जाता है, जो कि हर एक आपको यूएसपी में मिल जाएगा। यहाँ पे आप पिंच ब्लैक या बाकी अपना है जो जिस तरीके से आपको यूआई में चेंज करना है वो चीज़ें यहाँ पे बदल सकते हो। अनदर यहाँ पे ये तीनों सेटिंग का यूआई जो कि मैंने आपको शो कर दिया है। बाकी यहाँ पे फॉन्ट्स में ये वाला यूज कर रहा हूँ, जो कि मैं भी आप लोग पूछने वाले हो गए। तो इनमें कई सारे फॉन्ट्स दिए गए हैं, तो आपको जो भी सही लगता है वो आप यूज कर सकते हो। फॉन्ट्स स्टाइल के अलावा यहाँ पे आपको आइकन पैक देखने को मिल जाता है, सिग्नल आइकन वगैरह है, वाईफाई वगैरह, icon shape, charging animation, floating rotation button आपको मिलता है। स्टेटस बार की बात करें तो यहाँ पे क्लॉक से रिलेटेड कस्टमाइजेशन है, नेटवर्क ट्रैफिक का आपको ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे लोकेशन प्राइवेसी वगैरह, कलर नोटिफिकेशन, बैटरी के ज़्यादा लेआउट नहीं दिए गए, लेकिन हाँ जितने भी है सारे यूजफुल हैं। बाकी यहाँ पे tap to wake up, sleep, auto brightness, यहाँ पे स्टेटस बार पैडिंग कंट्रोल भी आपको देखने को मिलेगा।
अनदर यहाँ पे क्यूएस के अंदर आते हैं तो आप इमेज वगैरह सेट कर सकते हो, जैसे कि मैंने कर रखा है। और हाँ, इमेज सेट करने के बाद मुझे कोई भी लैग देखने को नहीं मिला, बिल्कुल ही स्मूथ फील कराता है। क्योंकि मोस्टली मैंने alphadroid चेक किया है तो हर जगह स्टटर लैग फील होता है, काफ़ी हैवियर साइड फील होता है। बट ये जो अपडेट आया है ना, मुझे उस तरीके से नहीं फील कराया, जो कि पसंद आया मुझे ये चीज़। बाकी यहाँ पे डुअल टोन थीम का आइकन आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो ब्राइटनेस स्लाइडर टॉप पे रखना है, बॉटम पे रखना है, हैप्टिक्स के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, ब्राइटनेस के अलग अलग लुक दिए गए हैं, इतने सारे ऑप्शन है। तो एक मैं यहाँ पे स्लाइडर यूज करूँ जो कि काफ़ी पतला वाला है, बाकी आप अपने हिसाब से यहाँ पे चेंज कर सकते हो। तो कई सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे रो एंड कॉलम को मैंने चेंज कर रखा है, जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे आपको तीन तीन दिखाई दे रहे होंगे, जो कि आप यहाँ से मॉडिफाइड कर सकते हो अपने हिसाब से, जो भी आपको अच्छा लगता है। बाकी डेटा यूजेज वगैरह भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बटन के अंदर पार्सल स्क्रीनशॉट, पावर मेनू पे आपको क्या क्या रखना है वो चीज़ आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, जैसे कि एडवांस वगैरह का ऑप्शन है, यहाँ पे रोटेशन वगैरह का भी आपको ऑप्शन मिलता है। लॉक स्क्रीन में आपको एम्बिएंट से रिलेटेड ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे आप ऑलवेज ऑन वगैरह सेट कर सकते हो। अनदर क्लॉक के अलग अलग स्टाइल्स देखने को आपको मिल जाते हैं, carrier name, battery information, weather की setting, tap to wake up, fingerprint notification, vibrate का ऑप्शन है और पावर मेनू एक्सेस करना या नहीं लॉक स्क्रीन पे उसका है। बाकी यहाँ पे आपको noisy notification, force stop button, hands up और यहाँ पे कॉलिंग के लिए फ्लैश लाइट का ब्लिंक होने का फीचर्स भी आपको मिल जाता है। साउंड के प्रोफाइल में साउंड के स्टेप्स मिल जाते हैं, जो कि छेड़छाड़ मैं नहीं करता, आप भी नहीं करो तो बेटर है। बाकी वॉल्यूम स्लाइडर के ऊपर आपको हैप्टिक रखना है या नहीं, वाइब्रेट चाहिए या नहीं, ये चीज़ आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, जो कि यहाँ से आप है जो ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। बाकी कॉलिंग से रिलेटेड आपको वाइब्रेट के फीचर्स भी देखने को यहाँ पे मिलते हैं। अदर बात करें मिसलेनियस की, तो यहाँ पे स्मार्ट पिक्सल देखने को मिल जाता है, गेम स्पेस आप यूज कर सकते हो जो कि लेटेस्ट वाला यूज किया गया है। साथ साथ यहाँ पे आपको हायर एफपीएस मिल जाएगा गेमिंग के लिए, साथ साथ फोटो स्टोरेज भी, नेटफ्लिक्स वगैरह भी, और ये सारे यहाँ पे आपके काम करते हैं। अब रही बात यहाँ पे जो ऑप्शंस दिया गया है ना, तो ये हर एक डिवाइस के लिए डिफरेंट डिफरेंट तरीके से काम करने वाला है। किसी को बाय डिफॉल्ट फिक्स मिलेगा यहाँ पे सेफ्टी नेट वगैरह, और किसी का जो बाय डिफॉल्ट नहीं मिलेगा, आपको मैनुअली करना पड़ सकता है। तो ये डिवाइस टू डिवाइस डिपेंड करेगा। तो आपको मैंने ऑलरेडी वीडियो दे रखा है कि इसे कैसे फिक्स करना है, उसे देख के फिक्स कर लेना अगर आपका फिक्स नहीं रहता तो, और फिक्स रहता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हर डिवाइस का ये डिफरेंट होने वाला है। बाकी इनके पूरे मेंटेनर सपोर्ट ग्रुप वगैरह के डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जो कि आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो ये चीज़ भाई यार रियली में मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और I hope कि आपको ये पसंद आने वाला है, क्योंकि एक लंबे टाइम के बाद हमें इसका अपडेट देखने को मिला है। और जो भी अपडेट यहाँ पे है ना यार रियली में काफ़ी ज़्यादा मैं कहूँगा कि कूल है, सुपर्ब है। रही बात यहाँ पे बाकी अदर चीज़ों की टेस्टिंग की, तो वो तो भाई आपके हर एक डिवाइस के साथ डिफरेंट डिफरेंट होने वाला है, चाहे वो आपका परफॉर्मेंस का हो या बैटरी का हो या फिर बाकी अदर चीज़ों का हो, तो वो आप अपने डिवाइस में डालोगे उसका चेकआउट कर लेना। लेकिन अगर आप इसे इंस्टॉल करते हो तो जो जो फीचर्स यहाँ पे देखने को आपको मिलेंगे वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। I hope कि आपको जो ये अपडेट अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आप भाई रहना एक्टिव अपने डिवाइस सपोर्ट के ग्रुप के अंदर, वहाँ पर जैसे अपडेट मिलता है इस ओएस का आप इंस्टॉल कर लेना और मज़े ले लेना। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना और इसी तरह का इंटरेस्टिंग और अपडेट चाहिए तो कमेंट जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.